हमारे साथ jharkhand news कोऑर्डिनेटर मनोज हमारे साथ जुड़ गए हैं। मनोज जी, जिस तरीके से आज सदन का ग्यारहवां दिन है, लेकिन ग्यारहवें दिन सबकी निगाहें तीसरे मोर्चे पर होगी। दलीय और निर्दलीय विधायकों ने मिलकर जिस तरीके से तीसरे मोर्चे का गठन किया है, मान्यता की बात भी सामने आ रही है, क्या लगता है आज स्पीकर से तीसरे मोर्चे के नेता मुलाकात करेंगे, मान्यता की मांग करेंगे?
देखिए विनीता, यूँ तो जो तीसरे मोर्चे का गठन हुआ है उसको लेकर यहाँ पे जो गठन से में शामिल जो लोग थे, सरजू राय हों या सुदेश महतो हों, उन्होंने स्पष्ट किया था कि चूंकि विधानसभा में अलग अलग होने की वजह से उन्हें समय नहीं मिल पाता है अपनी बात को रखने के लिए, जनता के मुद्दों को रखने के लिए, इसलिए हम लोगों ने एक संयुक्त मोर्चा बनाया है और आज स्पीकर से मिलकर के हम लोग आग्रह करेंगे कि सभी लोगों का संयुक्त समय दे ताकि कोई भी एक व्यक्ति संयुक्त मोर्चा की तरफ से उन मुद्दों को ज्यादा समय तक ज्यादा अच्छे तरीके से उठा सके। हालांकि इसके कई राजनीतिक मायने निकाले जा रहे हैं और इस पे हम अभी बात करेंगे, लेकिन फिलहाल अगर हम आज विधानसभा सत्र की कार्रवाई की अगर हम बात करते हैं तो अभी हमारे साथ में अनंत ओझा हैं जो बीजेपी के विधायक हैं और काफी मुखर विधायक हैं। आज भी इन्होंने कार्य स्थगन प्रस्ताव इन्होंने डाला है और आज मुख्यमंत्री प्रश्नकाल भी है और जो विभागवार बजट बजट पे जो चर्चा हो रही है तो आज जो है स्वास्थ्य जैसे महत्वपूर्ण विभाग पे चर्चा होगी, स्वास्थ्य और खाद्य आपूर्ति विभाग पे, तो क्या कुछ तैयारी है, हम इनसे बात करते हैं। विपक्ष की तैयारी की अगर हम बात करेंगे तो लगातार हर जो विभागवार अगर जो बजट आया उसकी बात हो या जो दूसरे मुद्दे हैं उस पर सरकार को घेरने की कोशिश की, आज क्या तैयारी है आप लोगों की?
नहीं देखिए, तैयारी साफ है कि जिस प्रकार से प्रदेश के अंदर लगातार यह सरकार जनता का विश्वास खोते जा रही है, जनता के मुद्दों का समाधान की दिशा में सरकार, सरकार की ओर से कोई सकारात्मक प्रयास दिख नहीं रहा है, तो ऐसे जन मुद्दों को लेकर के सदन के अंदर और सदन के बाहर हम अपना प्रतीकात्मक जो भाव है वो हम लोग करते रहते हैं। आज ही मैंने आपने देखा होगा कि किस प्रकार से प्रदेश के अंदर भाषा की लड़ाई को लेकर के भाषा का विवाद खड़ा करके और राज्य के लोगों को, नौजवानों को गुमराह करने का काम हो रहा है। प्रदेश के नौजवानों को नौकरी तो ये सरकार दे नहीं पाई और वहीं दूसरी ओर भाषा विवाद न कोई मांगने वाला खड़ा होकर कहा कि हमको बना दीजिए आप, सरकार ने ही वहां पर भाषा विशेष को जोड़ने का काम किया और सरकार ने ही फिर भाषा विशेष को हटाने का काम किया। तो ये बातें स्पष्ट है कि सत्ता संरक्षण में ही इस प्रकार का खेल चल रहा है, इसलिए सदन के माध्यम से और हिंदी को उपेक्षित कर दिया, हिंदी को हटा करके उसके जगह पर उर्दू उर्दू को पोषित करने का काम हुआ, तुष्टिकरण का खेल हुआ। तो हमने कार्यस्थगन सदन के माध्यम से लाया है, अपने क्षेत्र की समस्याओं को भी शून्यकाल के माध्यम से लाया है। आज बजट होना भी है, बजट के माध्यम से भी हमने कटौती प्रस्ताव डाला है और दूसरी पाली में हम लोग सरकार ने जो विफलता है सरकार की उसको सदन के माध्यम से उजागर करेंगे।
मुख्यमंत्री प्रश्नकाल भी है, उसमें भी
निश्चित रूप से मुख्यमंत्री प्रश्नकाल में भी हमने राज्य स्तर के जो नीतिगत विषय है उस पर हमने भी डाला है और सभी माननीय सदस्यों ने डाला है। हम आशा करते हैं कि सरकार सदन के अंदर स्पष्टता के साथ स्पष्ट उत्तर दे ताकि जनता के प्रश्नों का समाधान हो सके।
तो इस तरीके से देखते हैं कि विपक्ष की तैयारी पूरी है और जैसा कि हम बात कर रहे थे तीसरे मोर्चे की, तो हम चलते हैं यहाँ पे लंबोदर महतो हैं, लंबोदर महतो बैठे हुए हैं और कल सरजू राय की जो है केजरीवाल से मुलाकात हुई है, बातचीत हुई है, तो क्या कुछ उसका मतलब निकलता है, आइए हम इनसे बात करने की कोशिश करते हैं। तीसरे मोर्चे की गठन की अगर हम बात करेंगे तो अब थोड़ा आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। कल सरजू राय जी जो तीसरे मोर्चे के गठन में शामिल रहे, एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, उन्होंने केजरीवाल और मनीष सिसोदिया से दिल्ली में मुलाकात की है, क्या मायने है इस मुलाकात के?
देखिए, ये महज जस्ट हम लोग इसको कटसी की मुलाकात कह सकते हैं और इसका कोई दूसरा अर्थ नहीं लगाया जाना चाहिए। वो तो महज संजोग था कि एयरपोर्ट में आपस में एक दूसरे से भेंट हुई, बैठे, मिले, बात हुई। चूंकि वो माननीय मुख्यमंत्री हैं, ये भी माननीय विधायक है, दोनों एयरपोर्ट में थे, आपस में बैठ के आपस में बातचीतें हुई, ये शिष्टाचार मुलाकात थी और इस इसका कोई दूसरा अर्थ नहीं है।
नहीं, जिस तरीके से ट्वीट किया गया तो ट्वीट का कई मायने निकलता है, कई कुछ संदेश देने की भी कोशिश की गई है ट्वीट के माध्यम से।
नहीं, जस्ट ये जानकारी के लिए, इसका कोई दूसरा अर्थ नहीं है। आज हम लोग jharkhand लोकतांत्रिक मोर्चा के सारे सदस्य हम लोग माननीय अध्यक्ष महोदय से मिलेंगे और अलग समय आवंटन, अलग स्थान आवंटन और मान्यता को लेकर आज हम लोग बात करेंगे। सरजू राय जी का अरविंद केजरीवाल से मिलने का कोई दूसरा अर्थ नहीं लगाया जाना।
नहीं, उन्होंने लिखा है कि उन्होंने केजरीवाल ने आमंत्रण भी दिया है सरजू राय।
नहीं, वो चूंकि शिष्टाचार भेंट हुई तो शिष्टाचार में बुलाया जाता है, बातें होती है, आना जाना लगा रहता है शिष्टाचार में।
तो विनीता, इस तरीके से देखते हैं कि इन जो थर्ड फ्रंट की अगर हम बात करते हैं तो थर्ड फ्रंट को लेकर के जो थर्ड।
जी। आ, बिल्कुल मनोज जी, तो अभी तो ये खुलकर कुछ नहीं बोल रहे हैं, लेकिन भविष्य में क्या कुछ मंशा चल रही है बिल्कुल साफ हो जाएगा। फिलहाल तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।